पपीता पाइल्स के लिए बहुती असरदार है यह थमनील देखकर ही आपने वीडियो पर क्लिक किया है जब आपने क्लिक कर ही दिया है तो पूरी पास समझ कर ही जाना और आपका जानना भी जरूरी है कि पपीता पाइल्स में क्यों जरूरी है ऐसा क्या है पपीते में जो आ और साथ ही ये भी जाहना जरूरी है कि पपीता कब नहीं खाना चाहिए। चलो दोस्तो अब वेडियो को स्टार्ट करते हैं। पपीता पाइल्स के लिए क्यों जरूरी है। इसके कुछ सांस्टिफिक रीजन है। पहला रीजन है पपीतिय में मौझूद पैपिन होता है जो हमारे डाज़ेजन स्टम को ठीक करता है। जिससे कि आपको कॉंस्टिफिशन की समस्या नहीं होती। तो पाइल्स की समस्या भी आराम मिलता है। अगर आपका मल ठोस होगा तो आपको लेट्री वाली जगह पर क्रेक आ सकता है। जिससे आपकी समस्या बढ़ सकती है। इसलिए मल नरम रहेगा तो आपको पाइल्स में आराम मिलेगा। चलिए अब जानते हैं तीसा रीजन पपीता के अंदर बिटमिन C और बिटमिन E का सुरूत है। यह बिटमिन और एंटी ऑक्सिडन होते हैं। बूफ लेट्री वाले रास्ते पर जो सुजन होती है उसको कम करते हैं और दर्द को कम करने में मदद करते हैं। उसी के साथ लेट्री वाले जगए पर जो सेल होते हैं उनकी मदद करने में हेल्प करता है। इसका चौधा रीजन है पीठा के रोटेन एक ऐसा एंटी ऑक्सिजन है जो बिटमिन E में परिवतिन हो जाता है और वो सरीर का इम्मुनिस स्टम है मजबूत करता है। और इस पज़ए से लेट्री जगए पर जो सुझन है उसको कम करता है। और पांचवा रीजन है वो है इसमें पोटेशियम और मेंगनेशियम लट्रूलाइट्स होते हैं जो हमारे सरीर में मास्पेशियां होती हैं उनको सही रखते हैं। और अब आती है इसको खाने की बाद तो इसको सुबह खाली फिट खाना चाहिए है।